हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, DNA sequencing method. DNA sequencing होती क्या है? DNA Sequencing मेनली हम ये समझें, डीएनए के ऊपर जो न्यूक्लियोटाइडों के ग्रुप होते हैं, एडेनिन, थाइमिन, साइटोसिन, ग्वानिन और इस तरह के जो न्यूक्लियोटाइड पाए जाते हैं, वो न्यूक्लियोटाइडों के जो सीक्वेंस हैं उनके अध्ययन करने का जो मेथड है उसको हम बोलते हैं DNA Sequencing Method. हम ये समझ चुके हैं कि किस प्रकार डीएनए ट्रांसक्रिप्ट होते हैं, फिर वो ट्रांसलेट होते हैं। तो पर्टिकुलर डीएनए का सीक्वेंस जो होता है वो पर्टिकुलर किसी एक प्रोटीन को या किसी एक एंजाइम को या किसी एक काम को परफॉर्म करने के लिए तैयार रहता है। उन्हीं न्यूक्लियोटाइडों के सीक्वेंस को हम बोलते हैं जीन। या आप नहीं कह सकते हैं कि बेस पेयर जो आपस में जुड़े होते हैं वो उनके ग्रुप ऑफ सीक्वेंस जो होते हैं किसी एक पर्टिकुलर काम को परफॉर्म करने के लिए तैयार रहते हैं, उनको हम बोलते हैं डीएनए के सीक्वेंस या एक पर्टिकुलर ऑर्डर जो किसी काम को काम करने के लिए डीएनए अपने आप को तैयार रहता है। हमने ट्रांसक्रिप्शन के अंदर देखा किस प्रकार एमआरएनए बनता है और एमआरएनए फिर उन्हीं जेनेटिक सीक्वेंस को, कोड को यूज़ करते हुए वो प्रोटीन सिंथेसिस करता है। इसी तरह से वो एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं तो एंजाइम भी बनाएगा, हार्मोन भी बनाएगा और भी मॉलिक्यूल्स जो शरीर में या सेल के अंदर चाहिए उन सब की फॉर्मेशन डीएनए के सीक्वेंस के अनुसार ही होती है। तो DNA sequence mainly adenine, thymine, cytosine, guanine का एक ऑर्डर वाइज एक सीक्वेंस है जिसके बेसिस पे कोई सेल डीएनए के द्वारा कोई ये काम को पूरा करती है। तो उसके सीक्वेंस के देखने को या ढूँढने को को एक मेथड अप्लाई किया गया और उस मेथड को अप्लाई करने वाले साइंटिस्ट थे fredrick senger. तो fredrick senger ने क्या किया, एक मेथड अप्लाई किया। उस मेथड के द्वारा हम अननोन डीएनए, जो भी हमारे सामने कोई डीएनए है उस डीएनए के सीक्वेंस को पता लगाने के लिए टेक्निक काम में ली, ली जाती है। 1975 के करीब उन्होंने इस टेक्निक को खोजा और इस काम के लिए उनको 1980 के अंदर नोबेल प्राइज़ भी दिया गया। ये डीएनए की जो सीक्वेंसिंग है वो fredrick senger ने खोजी, इसलिए उसको Senger sequencing के नाम से भी जाना जाता है और एक बहुत ही अच्छी तकनीक है। और इस तकनीक का यूज़ करके Human Genome Peoject जो है, जो 1990 के अंदर आगे लॉन्च हुआ और उसको लगभग 20, 25, 26 साल के अंदर कहीं पूरा हुआ वो, इसके द्वारा भी DNA sequence method या DNA Sequencing Method के द्वारा पूरे ह्यूमन जीनोम के सीक्वेंस को खोजा गया और पूरा जो ह्यूमन जीनोम है, जो न्यूक्लियोटाइडों का सीक्वेंस है, वो पता लगाया गया। तो ये मेथड बिल्कुल परफेक्ट मेथड था और इस मेथड को किस प्रकार उन्होंने यूज़ किया या सेंगर ने ऐसा क्या तरीका अपनाया जिसके द्वारा हम अननोन डीएनए का सीक्वेंस काम में ले सकते हैं या पता लगा सकते हैं। और इसका उपयोग मॉडर्न साइंस के अंदर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के अंदर बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है। हमारे पास कोई अननोन डीएनए है तो अननोन डीएनए का सीक्वेंस पता लगाकर हम नॉन डीएनए के साथ कंपेयर करके हम उस डीएनए का पता लगा सकते हैं कि वो डीएनए किसका है। किसी भी विक्टिम का किसी भी डीएनए के सैंपल को लेकर हम कंपेयर कर सकते हैं कि वो डीएनए यहाँ पर जो मिला है वो किसके साथ मैच हो रहा है। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के अंदर आपस में किसी हेरिडिटी का पता लगाने के लिए, किसी माता या पिता का पता लगाने के लिए भी इस टेक्निक का आसानी से काम में ले सकते हैं। तो ये काम में लिया जा रहा है मॉडर्न साइंस के अंदर। तो ये किस प्रकार से काम में लिया जाता है, किस प्रकार डीएनए का सीक्वेंस या अननोन डीएनए के सीक्वेंस को किस प्रकार पता लगाया जाता है, सेंगर ने ऐसा क्या तरीका अपनाया जिससे हम अननोन डीएनए का proper sequence adenine thymine cytosine guanine का हम नंबर बता सकते हैं कि इस डीएनए के अंदर इतने एडेनिन इतने थाइमिन है, इतने साइटोसिन इतने ग्वानिन है, लेकिन वो पर्टिकुलर किस सीक्वेंस में है, एडेनिन के बाद क्या आएगा, साइटोसिन के बाद क्या आएगा, उसकी बेस पेयरिंग कैसे होगी, तो ये सब सीक्वेंस का पता लगाना, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पता लगाना सेंगर ने खोजा और ये नोबेल प्राइज़ उनको मिला इसके लिए। तो क्या टेक्निक ली जाती है, किस प्रकार ली जाती है, हम उसको समझते हैं। तो हम एक डीएनए के अननोन सैंपल को लेकर चलते हैं। यहाँ पर डीएनए का एक अननोन सैंपल लिया गया है। इस अननोन सैंपल के अंदर क्या है, मैंने यहाँ पर नाइट्रोजन बेस का सीक्वेंस है वो थोड़ा सा आपको बता दिया है। हम एक अननोन DNA sequence को लेकर चलते हैं और बाद में इसी अननोन DNA sequence को बाद में हम देखेंगे कि हमारे पास ये DNA sequence आया कैसे। तो हमारे दिमाग में ये चलना चाहिए कि ये डीएनए का अननोन सीक्वेंस है, इसको पता कैसे लगाते हैं, इसके लिए सेंगर ने क्या तरीका अपनाया वो समझते हैं पहले। तो हम पहले डीएनए की स्ट्रक्चर पर जाते हैं। डीएनए की स्ट्रक्चर के अंदर एक डीऑक्सीराइबोज शुगर है, वो मॉलिक्यूल आपको दिखाई दे रहा है जिसके अंदर एक नॉर्मल डीऑक्सीराइबोज शुगर दिखाई दे रहा है, जिसमें दो नंबर कार्बन के ऊपर ऑक्सीजन नहीं है, जबकि तीन नंबर कार्बन के ऊपर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। बाकी ये डीऑक्सीराइबोज शुगर है जिसके अंदर अब इसके सामने आपको दिखाई दे रहा है डाई डीऑक्सीराइबोज शुगर। यहाँ क्या है, यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर थोड़ी सी डिफरेंट दिखाई देगी इस मॉलिक्यूल के अंदर। इस मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर को यदि देखो तो इस स्ट्रक्चर का इस शुगर मॉलिक्यूल के साथ काफ़ी डिफरेंस है। यहाँ पर तीन नंबर कार्बन के साथ क्या है, यहाँ पर ऑक्सीजन और निकाल दी गई है, तो यहाँ पर दो नंबर कार्बन पहले ऑक्सीजन नहीं थी तो वहाँ पर इसको बोलते थे डाई सॉरी डीऑक्सीराइबोज शुगर। अब तीन नंबर कार्बन और दो नंबर कार्बन दोनों के यहाँ से ऑक्सीजन निकल गई है, तो इसको हम बोलते हैं डाई डीऑक्सीराइबोज शुगर। अब डीऑक्सीराइबोज शुगर के साथ जो नाइट्रोजन बेस जुड़ेगी वो नॉर्मल नाइट्रोजन बेस की तरह होगा, और वो एक नाइट्रोजन बेस वो deoxy guanosine, deoxy adenosine, deoxy cytosine और डीऑक्सी थाइमिन जो होंगे वो न्यूक्लियोसाइड और फिर न्यूक्लियोटाइड बन जाएंगे। जबकि यहाँ पर जो नाइट्रोजन बेस जुड़ेंगे उनको नाम दिया जाएगा di deoxy adenosine, di deoxy cytosine, di deoxy guanosine और di deoxy thymine phosphate. जब फास्फेट से जुड़ेगा तो इसका रोल क्या है, मतलब कि ये डाई डीऑक्सी राइबोज शुगर बनाने का यहाँ पर फंडामेंटल तरीका क्या है या इसका पीछे लॉजिक क्या है। इस लॉजिक को समझने के लिए हम फास्फोडाइस्टर बॉन्ड की स्ट्रक्चर को देखते हैं। फास्फोडाइस्टर बॉन्ड की स्ट्रक्चर क्या होती है देखते हैं पहले। जो नाइट जो शुगर मॉलिक्यूल है वो क्या है, दो नंबर कार्बन तीन नंबर कार्बन पे यहाँ क्या पाया जाता है ओ OH, और वो फिर फास्फोरिक एसिड के साथ डाई एस्टर बॉन्ड बनाता है, एस्टर बॉन्ड बनाता है, जिसके साथ डबल बॉन्ड ओ जो है वो सी के साथ जुड़ जाता है, जिसके कारण वहाँ पर एस्टर बॉन्ड बनता है इस ऑक्सीजन के साथ। लेकिन लेकिन यहाँ पर जो दूसरा डाई डीऑक्सीराइबोज शुगर है वहाँ पर दो नंबर कार्बन के साथ तो ऑक्सीजन था ही नहीं, तीन नंबर के साथ भी क्या जुड़ गया, यहाँ पर ऑक्सीजन निकली, केवल हाइड्रोजन रह गया। अब हाइड्रोजन रह गया तो यहाँ फास्फोरिक एसिड है उसको वो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ही नहीं मिलेगा डाइएस्टर बॉन्ड बनाने के लिए। यदि हमारे पास एक डाई डीऑक्सीराइबोज शुगर वाली न्यूक्लियोटाइड है तो वो किसी भी तरीके से क्या होगी, वहाँ पर जुड़ तो जाएगी, लेकिन उससे आगे की जो चेन है वो वहाँ से टर्मिनेट हो जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ कि डाई डीऑक्सीराइबोज शुगर एक नाइट्रोजन बेस जो होगी वो पहले वाले शुगर मॉलिक्यूल के साथ तो जुड़ जाएगी, लेकिन अपने साथ पीछे जो तीन नंबर कार्बन है, पाँच नंबर कार्बन के साथ तो जुड़ जाएगी, लेकिन तीन नंबर कार्बन के साथ दूसरे शुगर मॉलिक्यूल को वो किसी भी तरीके से जुड़ेगी नहीं, वहाँ से वो न्यूक्लियोटाइडों का सीक्वेंस वो टर्मिनेट हो जाएगा। तो इसके पीछे लॉजिक ये था। इस लॉजिक को दोबारा समझते हैं किस प्रकार से उन्होंने क्या किया। ये मान लो एक डाई डीऑक्सी राइबोज शुगर है, यहाँ पर भी H है और यहाँ पर भी H है, दो नंबर कार्बन पर भी H है और तीन नंबर कार्बन पर भी H है। तो यहाँ पर फास्फोरिक एसिड ये पहले वाले के साथ तो ये बॉन्ड बना लेगा ribose sugar, dideoxy ribose sugar, लेकिन नेक्स्ट जो चेन होगी उसके पास ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है तो वहाँ पर एस्टर बॉन्ड है वो नहीं बनेगा। एस्टर बॉन्ड नहीं बनेगा तो न्यूक्लियोटाइडों की चेन जो आगे बढ़ना बंद हो जाएगी, जिसके कारण वहाँ से चेन होना, चेन जो का बनना टर्मिनेट हो जाएगा। इस प्रॉपर फंडे का या इस तरीके को यूज़ करते हुए सेंगर ने डीएनए की सीक्वेंसिंग मेथड यूज़ की। तो हम वापस चलते हैं किसके ऊपर, वापस डीएनए के उसी अननोन सीक्वेंस के ऊपर जो हमें शुरू में लिया था। ये डीएनए का सीक्वेंस है अननोन डीएनए, जिसके मैं नाइट्रोजन बेस की जो सीक्वेंस है मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिए हैं। हम इसको कैसे प्राप्त करेंगे, वापस कैसे पता लगाएंगे भी यही था हमारे पास। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, डीएनए का एक प्राइमर यूज़ किया। प्राइमर जो आरएनए प्राइमर की तरह काम करता है, मतलब कि वो हमें ये इंडिकेशन देता है, इनिशिएशन पॉइंट बताता है कि न्यूक्लियोटाइडों की सीक्वेंस जो होंगे वो यहाँ से जुड़ने स्टार्ट होंगे, मतलब adenine cytosine guanine guanine cytosine cytosine. तो डीएनए प्राइमर जो होगा वो एडेनिन के पास आकर जुड़ जाएगा, जिसके बाद नए बनने वाले न्यूक्लियोटाइड जो होंगे वो एडेनिन से जुड़ने स्टार्ट होंगे। तो डीएनए प्राइमर है वो साथ साथ चलता चला जाएगा और उसके बाद न्यूक्लियोटाइडों की चेन जो होगी वो बनती चली जाएगी। उसके बाद उन्होंने क्या किया, सिंपल जो राइबोज डीऑक्सीराइबोज शुगर है उसकी जो नाइट्रोजन बेस का जो सीक्वेंस होगा वो dioxy deoxyribose adenosine deoxyribo cytosine deoxyribo guanine guanosine deoxyribo thymine. लेकिन उसके जो डी डाई डीऑक्सीराइबोज शुगर थे उनको नाम किस पे अरेंज करेंगे, di deoxy adenosine, di deoxy guanosine, di deoxy जो पिंक कलर में अलग से दिखाया गया है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या लिए, कुछ सैंपल्स लिए, उस सैंपल्स के अंदर क्या लिया उन्होंने, नाइट्रोजन बेस के कुछ मॉलिक्यूल्स डाले और जो अननोन डीएनए फ्रेगमेंट था वो डाला, डीएनए प्राइमर डाला उसके अंदर, उनके अंदर अलग अलग टेस्ट ट्यूब्स के सैंपल लिए, उन सैंपल्स के अंदर क्या डाला उन्होंने, अननोन डीएनए फ्रेगमेंट्स डाल दिए, डीएनए प्राइमर मतलब कि जहाँ से न्यूक्लियोटाइडों के सीक्वेंस को जोड़ना शुरू करना है वो डाल दिया, और साथ में उन्होंने डाले नॉर्मल न्यूक्लियोटाइडों के ग्रुप और साथ में डाईडीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडों के ग्रुप। तो वहाँ पर एक सैंपल था उसके अंदर तीन नॉर्मल डीऑक्सीराइबोज शुगर के न्यूक्लियोटाइड थे, लेकिन एक जो था वो डाईडीऑक्सीराइबोज न्यूक्लियोटाइडों का ग्रुप था। दूसरे के अंदर एडेनिन साइटोसिन थाइमिन तो नॉर्मल थे, लेकिन ग्वानोसिन जो है वो कौन सी थी न्यूक्लियोटाइड, डाईडीऑक्सी। थर्ड के अंदर क्या था, थर्ड के अंदर तीन एडेनिन थाइमिन और ग्वानिन तो जो थी वो सिंपल डीऑक्सीराइबोज शुगर थी, लेकिन जो जो फोर्थ है वो साइटोसिन है वो डाईडीऑक्सी राइबोज शुगर वाली थी। इस तरह से फोर्थ के अंदर भी उन्होंने क्या किया, तीन साइटोसिन ग्वानिन थाइमिन तो नॉर्मल डीऑक्सीराइबोज शुगर, लेकिन फोर्थ जो थी वो एडिनोसिन जो थी डाईडीऑक्सी एडिनोसिन थी, वहाँ पे एक तीन नंबर कार्बन का हाइड्रोक्सिल ग्रुप में ऑक्सीजन एब्सेंट थी। तो इस तरह से इस, इसके अंदर क्या हुआ, ये सभी न्यूक्लियोटाइड जो थे अननोन डीएनए फ्रेगमेंट्स के साथ डीएनए प्राइमर के साथ रिएक्ट करेंगे और रिएक्ट करने की रिएक्शन जो कि पॉलीमराइजेशन मतलब कि पॉलीमर बनेंगे, डीएनए के न्यूक्लियोटाइडों की चेन जो कि बनना प्रारंभ हो जाएगी। तो बेस पेयरिंग होगी, एडेनिन के साथ थाइमिन जुड़ेगा, साइटोसिन के साथ ग्वानिन, ग्वानिन के साथ साइटोसिन, फिर ग्वानिन के साथ साइटोसिन। जो यहाँ बेस पेयरिंग है वो आपको यहाँ पर इसके डीएनए के फ्रेगमेंट्स के अकॉर्डिंग बेस पेयरिंग है वो ये सभी जुड़ते चले जाएंगे। लेकिन जैसे ही ये बेस पेयरिंग वाला न्यूक्लियोटाइड सामने आएगा वहाँ से आगे का डीएनए स्ट्रैंड बनना बंद हो जाएगा तो अलग अलग लेंथ के डीएनए स्ट्रैंड है वो बनते हुए दिखाई देंगे। कुछ एडेनोसिन के सामने थाइमिन जुड़ेगा तो वहाँ से थाइमिन जैसे ही आएगा तो थाइमिन वाली जो राइबोस शुगर उसके बाद के स्ट्रैंड बनना बंद हो जाएंगे तो वहाँ पे उसी लेंथ का न्यूक्लियोटाइड बनेगा। इस तरह से साइटोसिन के सामने ग्वानिन आएगी तो ग्वानिन जहाँ है, ग्वानिन का डाई डीऑक्सीराइबोस शुगर जो है वहाँ के बाद इस डीएनए जो स्ट्रैंड है वो इतना बनेगा, उसके बाद का स्ट्रैंड किसी भी तरीके से नहीं बनेगा। डीएनए प्राइमर क्या अगर लोकेशन को बताता चला जाएगा भी यहाँ तक डीएनए का न्यूक्लियोटाइड है वो जुड़ चुके हैं। इस तरह से ये हमारे पास अलग अलग टाइप के न्यूक्लियोटाइडों के सीक्वेंस जो होंगे वो प्राप्त होंगे। वो कैसे प्राप्त होंगे आगे देखते हैं, वापस चलते हैं वही ये डीएनए के अननोन डीएनए के न्यूक्लियोटाइडों का सीक्वेंस यहाँ पर मैंने आपको बता दिया भी हम किसको प्राप्त कैसे करेंगे लास्ट में। ये नॉर्मल न्यूक्लियोटाइड्स और साथ में डाइडीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड्स, इस तरह से ग्वानोसिन के भी डाइडीऑक्सी आ गया, उसके बाद साइटोसिन का भी डाइडीऑक्सी के साथ नॉर्मल आ गया। तो अब इनकी बेस पेयरिंग जब होगी तो फर्स्ट जो सैंपल है, या फर्स्ट जो सैंपल है ये फर्स्ट के अकॉर्डिंग, ये सेकंड सैंपल के अकॉर्डिंग सेकंड लेंथ आएगी, थर्ड सैंपल और फोर्थ सैंपल। तो फर्स्ट सैंपल के अकॉर्डिंग हमारे पास तीन न्यूक्लियोटाइडों की लेंथ अलग अलग आई, जिसके अंदर फर्स्ट जो है थाइमिन, थाइमिन किससे करता है बेस पेयरिंग, एडेनिन के साथ, तो एडेनिन का पैरा न्यूक्लियोटाइड फर्स्ट के ऊपर मिल गया तो एक, एक न्यूक्लियोटाइड लंबा हमें स्ट्रैंड मिला। फिर एडेनिन है सातवें स्थान पर तो हमें सात न्यूक्लियोटाइडों की एक स्ट्रैंड मिला, और फिर एडेनिन है नाइन्थ वाले स्थान पर, नौवें स्थान पर, तो वहाँ पर हमें नौ नौ न्यूक्लियोटाइडों का एक डीएनए स्ट्रैंड मिला। तो हमें अलग अलग डीएनए के फ्रेगमेंट मिले, एक एक नाइट्रोजन बेस का, एक सात नाइट्रोजन बेस का और एक नौ नाइट्रोजन बेस का लंबा न्यूक्लियोटाइड हमें वो मिला, डीएनए स्ट्रैंड मिला। इस तरह से दूसरा सैंपल जो होगा, दूसरे सैंपल के अकॉर्डिंग हमारे पास, हमारे पास दूसरे सैंपल के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या होगा, वही ग्वानिन, ग्वानिन है वो डाइडीऑक्सी है, तो जहाँ पर साइटोसिन मिलेगा वहाँ से ग्वानिन, ग्वानिन जो कि टर्मिनेट हो जाएगी। तो जहाँ पर भी साइटोसिन है तो दो नंबर पर साइटोसिन है तो दो न्यूक्लियोटाइड लंबा स्ट्रैंड, पाँच पर साइटोसिन है तो पाँच न्यूक्लियोटाइड लंबा स्ट्रैंड, और छः पर साइटोसिन है तो हमारे पास तीन अलग अलग लेंथ के न्यूक्लियोटाइडों के सीक्वेंस है वो हमें मिले। उसके बाद थर्ड सैंपल है, थर्ड और फोर्थ दोनों हैं वो इसी प्रकार से हमें मिल जाएंगे, और उसके अकॉर्डिंग हमें अलग अलग लेंथ के न्यूक्लियोटाइडों के सीक्वेंस हैं या डीएनए के फ्रेगमेंट जो न्यूक्लियोटाइडों के रूप में आपस में जुड़ते हैं वो मिल जाएंगे। अब इन न्यूक्लियोटाइडों के सीक्वेंस को हम Gel electrophoresis technique के द्वारा लेंथ के अकॉर्डिंग अरेंज करेंगे। मतलब कि Gel electrophoresis technique ऐसी टेक्निक है जिसमें डीएनए का स्ट्रैंड जो होता है वो इलेक्ट्रिक करंट के बेस पे डीएनए का स्ट्रैंड जो होता है वो अपने लेंथ के अकॉर्डिंग बड़े फ्रेगमेंट से छोटे फ्रेगमेंट को एक ऑर्डर में अरेंज करता है। बड़ा फ्रेगमेंट नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ रहता है और छोटा फ्रेगमेंट जो होता है वो पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ मूवमेंट करना शुरू करता है। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस काम कैसे करता है उसका डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है उस वीडियो का, तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि डीएनए के अलग अलग फ्रेगमेंट्स की लेंथ को हम किस प्रकार अलग करते हैं, वो Gel electrophoresis technique के द्वारा अलग किया जाता है। तो यहाँ पर डीएनए के स्ट्रैंड जो मिले वो फाइव थ्री टू फाइव की लेंथ के अकॉर्डिंग मिले, थ्री टू फाइव स्ट्रैंड की जो है, क्योंकि हमें थ्री टू फाइव की बेस पेयरिंग हुई, क्योंकि फाइव थ्री टू फाइव के अकॉर्डिंग फाइव और थ्री के अकॉर्डिंग क्या हुआ, हमें वो बेस पेयरिंग जो हुई और हमें वो स्ट्रैंड मिले। तो लेंथ जो थी वो किस प्रकार से होगी ये देखते हैं। यहाँ पर एडेनिन जो है उसके अकॉर्डिंग आठ और दस, मतलब कि हमारे पास एडेनिन के जो स्ट्रैंड थे लंबे थे वो तीन नंबर साइड की तरफ एनोड है और पाँच नंबर साइड की तरफ कैथोड है, सॉरी तीन नंबर साइड की तरफ यहाँ पर एनोड है और हाँ पाँच नंबर साइड की तरफ कैथोड है, तो वो उस स्ट्रैंड की तरफ क्या होंगे, मूवमेंट करना शुरू कर देंगे। तो बड़े फ्रेगमेंट्स कैथोड की तरफ रहेंगे, तीन नंबर साइड तीन तीन सिरे की ओर रहेंगे और बड़े स्ट्रैंड छोटे स्ट्रैंड जो होंगे वो एनोड की तरफ पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूवमेंट करना शुरू कर देंगे। तो इस तरह से एडेनिन ग्वानिन के तीन स्ट्रैंड मिले हमें, एक दो, एक पाँच और एक छः। तो दो वाला सबसे नज़दीक जाएगा के एनोड के, और तीन वाला पाँच वाला उससे दूर रहेगा, और छः वाला थोड़ा लंबा है तो वो कैथोड के नज़दीक रहेगा। इस तरह से हमारे पास डीएनए के स्ट्रैंड हुए, डीएनए के स्ट्रैंड जो अपनी लंबाई के अकॉर्डिंग अरेंज हो गए, तो हमारे पास जो डीएनए के स्ट्रैंड थे उन स्ट्रैंड का यदि हम सीक्वेंस देखें, वो सीक्वेंस हमें पाँच से तीन के सीक्वेंस में प्राप्त होगा और वो सीक्वेंस जो होगा वो इस प्रकार से अरेंज होगा अपने आप को। पहले थाइमिन आएगा, फिर ग्वानिन, फिर साइटोसिन, फिर साइटोसिन, फिर guanine, guanine, thymine, adenine, thymine और एडेनिन। ये सीक्वेंस जो था वो किसके रूप में हुआ, हमें पाँच से तीन के सीक्वेंस में अरेंज हुआ। इसके कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड जो होगा वो हमारे पास अननोन डीएनए का स्ट्रैंड होगा। तो वो डीएनए का स्ट्रैंड जो होगा वो कैसे होगा, हमारे पास इस प्रकार से हमारे पास एक डीएनए का स्ट्रैंड जो होगा वो प्राप्त हो जाएगा। इस टेक्निक को सेंगर ने बहुत ही परफेक्ट तरीके से समझाया और सेंगर की इस टेक्निक को हर जगह काम में लिया जा रहा है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हो, Human Genome Peoject हो, या किसी भी अननोन डीएनए का पता लगाने के लिए किसी भी क्रिमिनल केस के अंदर किसी डीएनए का जो फिंगरप्रिंटिंग होती है वहाँ पर जायदाद के मसले में वारिस को यदि हमने डिसाइड करना हो, उसके माता पिता पता लगाना हो, तो वहाँ पर हम अननोन डीएनए के फ्रेगमेंट्स को पता लगाकर हम नॉन डीएनए के साथ कंपेयर करके हम डीएनए की सीक्वेंसिंग का पता लगा सकते हैं। तो ये Fredrick senger की टेक्निक थी, इसको DNA Sequencing Method बोलते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।